आप लोग कैसी आप लोगों की पढ़ाई चल रही है? आशा करता हूँ आप लोगों की पढ़ाई बहुत बढ़िया चल रहा होगा। आज हम लोग डिस्कस करेंगे class 8 का chapter 2 है सोशल साइंस का, civics का पार्ट सेकंड है, understanding secularism. इससे पहले ये मैंने दो वीडियो अपलोड किया हुआ है, आप लोग उस वीडियो को देख लीजिएगा ताकि आगे का जो है वीडियो समझ में आएगा क्लियरली। और जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि वीडियो हम जब भी अपलोड करेंगे टाइमली आप लोगों को वीडियो मिल जाएगा और आप लोग टाइमली जो है पढ़ाई कर सकते हैं। इसमें हमने चैप्टर वन का, जो civics का चैप्टर वन है उसको प्लेलिस्ट में मैंने पूरे वीडियो आठ वीडियो है उसको डाल दिया है, आप लोग उसको जा कर के उसको भी देख सकते हैं। Deepak Academy में आप लोगों का स्वागत है। अब हम इस वीडियो में देखेंगे what is Indian secularism. जैसा कि हम लोग बोलते हैं कि हमारी कंट्री जो है इंडिया जो है एक सेक्युलर कंट्री है, ठीक है। तो वो जो है इसका इसेंस क्या है, मतलब कि ये सेक्युलरिज्म का जो है क्या जो है कैरेक्टरिस्टिक है हमारा। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, जैसा कि यहाँ पे मैंने एक्सट्रैक्ट करके जो मेन पॉइंट्स है उसको लिख दिया है ताकि टाइम बच जाए और आप लोगों को मैं क्लियरली बढ़िया से समझा सकूं। Indian constitution mandate that Indian state be secular. According to our constitution जो है ये डिसाइड किया गया कि हमारा इंडियन स्टेट जो है सेक्युलर होगा टू इंश्योर द फॉलोइंग, और उसके कुछ इसेंस होंगे, ठीक है, उसके कुछ ऑब्जेक्टिव्स होंगे, वो क्या होंगे। तो जो इसके तीन मेन जो है ऑब्जेक्टिव्स हैं यहाँ पे दिया गया है, that are religious religious community does not dominate another. तो इसका एक जो है इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि एक रिलीजियस कम्युनिटी जो है दूसरे रिलीजियस कम्युनिटी पे डोमिनेट नहीं करेगी। जैसे कि कोई एक रिलीजियस कम्युनिटी जो है मेजॉरिटी में है और दूसरी रिलीजियस कम्युनिटी जो है माइनॉरिटी में है, तो रिलीजियस कम जो मेजॉरिटी रिलीजियस कम्युनिटी है वो माइनॉरिटी रिलीजियस कम्युनिटी पे जो है डोमिनेट नहीं करेगी, मतलब उस पर अपना धौंस नहीं जमाएगी, मतलब कि कोई अनएथिकल चीज़ जो है नहीं करेगी, उनको जो है कि यही करना है, मतलब कि दोनों फ्री रहेंगे, अपना अपना रिलीजियस जो जो भी फ्रीडम है, अपना मानने हैं, जो भी जैसे करना है उसमें। सेकंड क्या है, that some members do not dominate the members of the same religious community. कभी-कभी क्या होता है कि एक ही रिलीजियस कम्युनिटी में कुछ मेंबर्स जो है ऐसे होते हैं जो कि ग्रुप बना करके उसी कम्युनिटी के दूसरे जो है रिलीजियस, रिलीजियस मेंबर पे जो है अपना जो है डिस्क्रिमिनेशन करते हैं, अपना डोमिनेंट धौंस जमाते हैं। जैसा कि ये एग्जाम्पल के तौर पे हम अनटचेबिलिटी को देख सकते हैं, जो है बहुत पहले जो है हमारे कंट्री में अनटचेबल था। तो इसमें क्या था कि इसमें जो है सेम ग्रुप के लोग थे, जो कि इसको जो है प्रमोट करते थे, और जो विक्टिम थे जिन पे ये लागू होता था वो भी उसी सेम ग्रुप के थे। तो ये जो है जैसे कि ये भी इसको रोकता है, तो इसको हमने ख़त्म किया, ठीक है। तो that some members do not dominate the other members of the same religious community. I think ये आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। एंड थर्ड है that the state does not enforce any particular religion or nor take away religious freedom of individual. अब जो है स्टेट जो है, जैसे कि हमारी कंट्री जो है in does not enforce any particular religion, मतलब किसी पार्टिकुलर रिलीजन को वो प्रमोट नहीं करती है, ठीक है। Nor take away religious freedom of individual, और नहीं किसी इंडिविजुअल की रिलीजियस फ्रीडम को जो है आ, वो जो है लेती है। जैसे कि आ, कोई हिंदू है एंड वो जो है क्रिश्चियन बनना चाहता है, या कोई क्रिश्चियन है वो हिंदू में कन्वर्ट हो, होना चाहता है, तो उसका जो है फ्रीडम है, उसका रिलीजियस फ्रीडम है, उसमें जो है स्टेट मतलब कंट्री जो है कोई इंटरफियर जो है नहीं करता है। Uses strategy distance from itself from religion. तो हमारी कंट्री जो है क्या, हमारी कंट्री जो है एक स्ट्रेटजी अपनाया है कि distances from itself from religion, ये जो है धर्म को जो है हमारी कंट्री जो है स्टेट जो है उसको धर्म से अलग कर लिया है, ठीक है। तो ये जो है नाता ही बिल्कुल ख़त्म हो गया है। Indian state is not ruled by a religious group and nor does it support any one religion. मतलब कि अपना जो है इंडियन स्टेट है, इंडिया है, वो किसी रिलीजियस ग्रुप द्वारा रूल्ड नहीं किया जाता है और नहीं किसी वन पर्टिकुलर रिलीजन को ये प्रमोट करता है या सपोर्ट करता है। In India government spaces such as law courts, police station, government school and offices are not suppose to display or promote any religion. According to our constitution जो है इंडिया में कोई भी गवर्नमेंट प्लेस है, जैसे कि कोर्ट्स हो गया, पुलिस स्टेशन हो गया, स्कूल हो गया, ऑफिसेस हो गया, ठीक है, इस पे जो है कोई भी जो है किसी पर्टिकुलर रिलीजन को जो है प्रमोट नहीं करेगा। तो ये जो है हमारे जो है इंडिया की सेकुलरिज्म का जो है ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक है। देखते हैं हमारे what is Indian secularism का। Government school cannot promote any one religious either in their morning prayer or through religious celebration. मतलब कि जो गवर्नमेंट स्कूल है उसमें हम किसी रिलीजियस प्रैक्टिस को जो है नहीं इम्प्लीमेंट कर सकते। जैसे कि रिलीजियस, जैसे कि मॉर्निंग प्रेयर में जो है हम किसी वन रिलीजन से रिलेटेड जो है प्रेयर को नहीं रख सकते और ना जो है कोई भी रिलीजियस सेलिब्रेशन जो है हम स्कूल में नहीं कर सकते। This rule does not apply on private school, लेकिन ये रूल जो है प्राइवेट स्कूल में नहीं अप्लाई होता है। जैसा कि आप लोगों के बुक में एक एग्जाम्पल जो है दिया गया है, एक गवर्नमेंट स्कूल है, उसमें जो है रेखा पूछती है कि sir there is a big religious festival next month, we have never celebrated in the school, can we celebrate this year. वो जो है अपने प्रिंसिपल से, टीचर से जो है पूछती है। तो, अ, उनके प्रिंसिपल साहब क्या बोलते हैं, I am afraid that it's not possible Rekha, this is government school, we cannot give importance to any one religion. Private schools may do, may, uh, do that, government schools don't celebrate any religious festival in this school premises. Most religious, uh, festivals are public holiday, so that we can celebrate festivals at home. इसीलिए जो है आप लोगों ने ऑब्जर्व किया होगा तो जो भी जो मेजर जो है फेस्टिवल्स होते हैं उस दिन को उस दिन जो है हॉलीडे रखा जाता है, so that everyone can celebrate according to their religious beliefs at their home, not in a public place. ठीक है, तो ये जो है आप लोगों के बुक में जो एग्जाम्पल्स दिया गया है उससे जो है क्लियर हो गया कि उनके, अ, जो है प्रिंसिपल ने सीधे-सीधे मना कर दिया है। सो, क्या है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के according government school cannot promote any one religious इधर in their morning prayers or through religious celebration. ठीक है, लेकिन ये प्राइवेट स्कूल पे जो इम्प्लीमेंट नहीं होता है। दूसरा है not interference with religious practice. वो किसी भी रिलीजियस प्रैक्टिस में जो है इंटरफेरेंस नहीं करता, स्टेट जो है किसी भी रिलीजियस प्रैक्टिस में इंटरफेयर नहीं करता है। फॉर एग्जांपल्स के तौर पे हम देख सकते हैं, जैसे कि आप लोगों के बुक में जो है पेज नंबर 23 में दिया हुआ है, जो है दो फ्रेंड्स हैं, अ, जो है एक फ्रेंड जो है दूसरे से, एक जो है सिख फ्रेंड है, ठीक है, जिनका नाम परमजीत है। तो उससे उसका फ्रेंड पूछता है, hey I hope you have a hel-, you have a helmet, you know the law in Delhi requires that you wear one, why are not you wearing a helmet, do you, uh, do you want to be fined. मतलब कि फ्रेंड्स जो है उसको पता नहीं होता है और अपने सिख फ्रेंड से वो पूछता है कि तुम्हें पता है दिल्ली में जो है हेलमेट पहनना अनिवार्य है, otherwise you will be fined. तो जो है वो जो है सिख फ्रेंड क्या बोलता है, don't worry I will not be fined, मैं जो है फाइंड नहीं होऊँगा। तो जो है पूछता है, हे Paramjit why won't you be fined, वो तुम क्यों नहीं तुमसे फाइन होगा क्योंकि तुमने तो हेलमेट नहीं पहना है। तो उसके सिख फ्रेंड्स ने क्या बोल, क्या बोला, for Sikh wearing a pagdi is very important part of our religion, मतलब कि पगड़ी को पहनना हमारे रिलीजन का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है। ठीक है, the government can not force me to wear a helmet, और गवर्नमेंट जो है मुझे फोर्स नहीं कर सकती हेलमेट पहनने पे। तो दिस इज़ द एग्जाम्पल्स, जैसे कि not interference with religious practice, government जो है किसी भी रिलीजियस प्रैक्टिस में जो है इंटरफियर नहीं करती है। तो अबव स्टोरी बोर्ड से क्या पता चलता है कि Paramjit the Sikh youth does not have to wear a helmet. This is because the Indian state recognise that wearing a pagdi, जैसे कि टर्बन हम उसको बोलते हैं, पगड़ी को, is central to Sikh religious practice and in order not to interfere with this allow an exception in this law. ये जो है इस लॉ में जो एक्सेप्शन दिया गया है कि जो सिख्स लोग हैं, जो सिख के लोग हैं, वो जो है अपनी पगड़ी को जो है पहने हैं तो उसको फाइंड नहीं किया जा सकता, ठीक है। नेक्स्ट है to prevent the domination through the strategy of intervention. लेकिन ऐसा भी नहीं है, गवर्नमेंट स्टेट जो है इंटरफियर करके भी जो है, अ, जो है सेकुलरिज्म को प्रमोट करती है। जैसे कि इन केस ऑफ अनटचेबिलिटी हमने देखा था, तो अनटचेबिलिटी में क्या हुआ था कि जो अपर कास्ट के हिंदू थे उन्होंने डोमिनेट किया लोअर कास्ट के हिंदू पे, ठीक है। In order to prevent this, uh, religious based expulsion and domination of lower caste, the Indian constitution bans untouchability. तो इसको जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या किया, बैन कर दिया। मतलब जो गलत प्रैक्टिसेस हैं उसमें स्टेट इंटरवीन भी कर सकती है। जैसा कि इन केस ऑफ अनटचेबिलिटी में कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या किया, इसको बैन किया, तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बैन अनटचेबिलिटी। और नेक्स्ट है the state may have to intervene in the religious based personal law of communities. जो है अगर कोई रिलीजियस जो है कम्युनिटी पर्सनल लॉ बनाता है एंड दस दस एंड वो जो है पर्सनल लॉ जो है, अ, ठीक नहीं है ए मास ऑफ सोसाइटी के लिए, तो उस पर भी स्टेट जो है इंटरवेंशन कर सकता है। जैसे हमने देखा था इन केस ऑफ अनटचेबिलिटी में, या जो है अभी जो है तीन तलाक को जो है एबोलिश्ड किया गया, तो ये जो है personal law, Muslim personal law board ने जो है इसको एक बना के रखा था, तो वो जो है गौ-, स्टेट जो है उसमें इंटरवेंशन भी कर सकती है। जो लॉ जो है सूटेबल नहीं है मास ऑफ, अ, लोगों के लिए, जो सोशल इविल्स है उस पर जो है वो लॉ बना सकती है, उसमें इंटरवेंशन कर सकती है। इस वीडियो में हम इतना ही कवर करेंगे। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि वीडियो जो है आप लोगों को टाइमली मिलता रहेगा। और एक्सरसाइज के आंसर हमने जो है अपने site W W W dot full expand F U double L E X P A N D dot com पे अपलोड किया हुआ है, वहाँ से जा कर के आप लोग आंसर को देख सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं और टाइमली अपना पढ़ाई कर सकते हैं। Okay, thank you.